नमस्कार दोस्तों, टुडे एग्जाम के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम Reasoning की काउंटिंग फिगर यानी त्रिभुज की गणना करना सीखेंगे, क्योंकि दोस्तों त्रिभुज की गणना करना रिलेटेड सवाल है जो हर एग्जाम में एक या दो सवाल देखने को मिलता है। इसलिए दोस्तों अगर आप भी इन त्रिभुजों की गणना करना सीखना चाहते हैं एक आसान ट्रिक के साथ, तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। तो दोस्तों सबसे पहले समझते हैं टाइप वन, ठीक है। तो दोस्तों जब भी किसी प्रकार के एग्जाम में इस प्रकार का त्रिभुज दे रखा है और पूछे कि इसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी है, तो हम आपको बताते हैं इन त्रिभुजों की संख्या कैसे ज्ञात करनी है। तो बताते हैं, जब भी दोस्तों इस प्रकार का कोई त्रिभुज दे रखा है और पूछे कि त्रिभुजों की गणना कैसे, तो दोस्तों ये वाला त्रिभुज है जो एक सिंपल सा त्रिभुज दे रखा है, यानी इसमें एक त्रिभुज होगा। जब दोस्तों इसी त्रिभुज में एक इस प्रकार की लाइन दे रखी है और, और पूछे कि अब त्रिभुजों की संख्या कितनी है, तो दोस्तों अपन को कुछ नहीं करना है। अब आपके मन में सबसे फटाक सा आंसर आएगा कि त्रिभुजों की संख्या तो दो हो जाएगी, क्योंकि एक ही लाइन खींची है, तो दोस्तों दो नहीं होगा, इसमें त्रिभुजों की संख्या ज़्यादा होगी, वो हम आपको बताते हैं। तो सबसे पहले करेंगे काउंट, एक और दो कितने हो गए, दो हो गए। तो इनको एक प्लस दो यानी जोड़ देना है, तो बराबर कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। यानी इसमें दोस्तों त्रिभुजों की संख्या कुल कितनी है, तीन होगी। कैसे, एक तो ये वाला, ठीक है, और एक ये वाला, ठीक है, दो ये हो गए और एक ये तीसरा, पूरा तीन हो गया। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वाला आपको समझ में आ गया। इसी प्रकार ये दूसरा है अपना ये वाला, तो इसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी होगी वो हम आपको बताते हैं। इसमें उसी पहले की तरह करना है, काउंट करना है, एक दो तीन चार, और इन सबको जोड़ देंगे, एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार, तो टोटल कितने होते हैं, तो टोटल होते हैं दस। यानी दोस्तों इस वाले त्रिभुज में कुल त्रिभुजों की संख्या कितनी है, दस है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वाला आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया है। एक बार आपको फिर से बता दें कि जब, जब भी दोस्तों इस प्रकार का यानी इस प्रकार का कोई भी त्रिभुज आए और उसमें पूछे कि त्रिभुजों की संख्या कितनी है, तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, सबको पहले एक बार काउंट करना है, एक दो तीन चार, और इन सबको जोड़ देना है, और जो आंसर आएगा वो अपना आंसर हो जाएगा। यानी इसमें दस आ रहा है तो दस आंसर हो जाएगा। अब समझते हैं टाइप टू। तो टाइप टू में दोस्तों एक लंबवत और क्षैतिज भागों में दे रखा है, लंबवत ये हो गया और क्षैतिज यानी ये वाली भी दे रखे हैं और साइड वाली भी दे रखी है। तो इसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी होगी वो भी हम आपको एक आसान ट्रिक के साथ बताते हैं। तो दोस्तों इसमें भी क्या करना है, जब भी इसमें लंबवत और क्षैतिज दोनों रेखा दे रखी हैं तो इसमें भी आपको काउंट ही करना है, एक दो, उनको अलग अलग काउंट करना है। उसी प्रकार दूसरा हो गया एक दो, इनको भी जोड़ देंगे तो एक प्लस दो कितने होते हैं, तीन होते हैं, और इसी में एक प्लस दो कितने होते हैं, तीन होते हैं, तो तीन और तीन कितने होते हैं, छः होते हैं। यानी इसमें कुल त्रिभुजों की संख्या कितनी है, छः है।
और इसी प्रकार ये दूसरा दे रखा है, दूसरे में भी क्या है, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, ठीक है। अब इनको भी जोड़ लेते हैं, तीन एक और दो तीन, तीन और तीन छः, इसमें भी छः और इसमें भी छः, जो थैतिया अठारह होते हैं। तो इसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी हो जाएगी, अठारह हो जाएगी। यानी दोस्तों इस प्रकार के जो भी सवाल आ गए तो उम्मीद करता हूँ आप गलत करके नहीं आएंगे। एक बार आपको और समझाता हूँ कि दोस्तों जब भी इस प्रकार का कोई भी त्रिभुज दे रखा है और आपको पूछे कि इसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी है, तो सबसे पहले तो आपको करना है एक दो तीन, इनको काउंट कर लेना है और काउंट करने के बाद सैंतीस भाग सैंतीस रेखा कितनी है उनको गुणा कर दें। तो इसमें सैंतीस रेखा कितनी है, एक दो तीन, तीन सैंतीस रेखा, यानी कितने हैं, एक प्लस दो तीन, तीन और तीन छः, छः त्रिया अठारह कर देंगे, छः इंटू तीन बराबर अठारह, तो आंसर कितना आ जाएगा, अठारह आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये दोनों ही प्रकार के आपके समझ में आ गए हैं। अगर समझ में आ गए तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और दोस्तों वीडियो के लास्ट में आपको एक सवाल आपसे भी पूछेंगे Reasoning के तौर पर, जिसका कमेंट आपको करके बताना है, इसलिए दोस्तों इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देंगे। तो दोस्तों इसी प्रकार हमला हमारा अगला तीसरा टाइप है, संपूर्ण त्रिभुज में सैंतीस भाग में विभाजित हो तो त्रिभुजों की संख्या कितनी होगी। यानी सैंतीस भाग, यानी ये इस प्रकार की लाइन दे रखी है और एक त्रिभुज दे रखा है, तो उसमें पूछे कि त्रिभुजों की संख्या कितनी होगी, तो कुल कितनी संख्या हो जाएगी दोस्तों। तो दोस्तों जब भी इस प्रकार का कोई त्रिभुज दे रखा है तो आपको क्या करना है, उनको काउंट करना है। कैसे, एक तो ये वाला त्रिभुज हो गया और एक ये वाला त्रिभुज हो गया, यानी दो हो गया, एक ये एक ये, दो त्रिभुज हो गए, कितने होंगे, दो। इसी प्रकार एक दूसरा त्रिभुज दे रखा है कि, कि इसमें त्रिभुजों की संख्या है, इसमें लाइनें कितनी दे रखी है, तीन दे रखी हैं। तो इसमें कैसे होगी दोस्तों, एक और सेट है कि जितनी क्षैतिज रेखा हैं उतने त्रिभुज होंगे, यानी इसमें क्षैतिज रेखा कितनी है, एक दो तीन, तो इसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी हो जाएगी दोस्तों, तीन हो जाएगी। कैसे, देखो सबसे पहला तो ये वाला एक ये हो गया, एक ये हो गया और एक ये पूर्ण वाला हो गया, तो इसमें कितने हो जाएंगी, तीन हो जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वाला टॉपिक भी आपको समझ में आ गया होगा। एक बार आपको फिर से बता देते हैं कि जब भी किसी एग्जाम में इस प्रकार का जो त्रिभुज दे रखा है और पूछे कि आपको इसमें कुल त्रिभुजों की संख्या ज्ञात करके बताइए, तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, सीधा सा सिंपल सा फंडा है, जितनी क्षैतिज रेखा है उतने त्रिभुज होगा। इसमें क्षैतिज रेखा कितनी है, तीन है, एक ये, एक ये और एक ये, तो इसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी। आप भी देख सकते हैं एक वाला एक ये हो गया, एक ये हो गया और एक ये हो गया, यानी तीन त्रिभुज हो गए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये भी आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा।
इसी प्रकार दोस्तों हमारा अगला चौथा टॉपिक है, यानी चौथा टाइप है कि अगर त्रिभुज के अंदर त्रिभुज दे रखा है तो त्रिभुजों की संख्या ही, यानी दोस्तों ये एक त्रिभुज दे रखा है और इसमें एक और त्रिभुज दे रखा है, तो दोस्तों कुल त्रिभुजों की संख्या कितनी होगी। तो दोस्तों हम इस, इस प्रकार के सवाल को भी हम एक आसान ट्रिक के साथ सॉल्व करके बताएंगे। तो दोस्तों जब भी किसी त्रिभुज के अंदर त्रिभुज दे रखा है और इस त्रिभुज की तीनों रेखाओं बाहर के त्रिभुज से मिल रही है, यानी ये रेखा भी मिल रही है, ये भी मिल रही है, ये भी मिल रही है, तो दोस्तों कितने होंगे अंदर त्रिभुज कितने होंगे, चार होंगे, एक दो तीन चार, कितने होंगे, चार होंगे, और एक बाहर का हो जाएगा तो त्रिभुजों की संख्या कितनी हो जाएगी, पाँच हो जाएगी, यानी इस वाले त्रिभुज में कुल संख्या होगी पाँच। इसी प्रकार दूसरे वाले त्रिभुज में दे रखा है, इसमें दो त्रिभुज अंदर दे रखा है, एक तो ये दे रखा है, एक ये दे रखा है, तो कुल कितने हो जाएंगे, आप कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आपको पता है तो आप ही कमेंट करके बताइए, नहीं तो हम आपको बता रहे हैं। अगर आ रहा है तो आप जल्दी कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो दोस्तों हम, हमने पहले में क्या बताया था कि जब भी किसी त्रिभुज के अंदर त्रिभुज दे रखा है तो हमेशा चार त्रिभुज बनेंगे, जब उनकी तीनों भुजाएं बाहर के त्रिभुज से मिल रही हैं। इनकी भुजाएं भी मिल रही हैं, ये इधर से मिल रही है, इधर से भी मिल रही है, इधर से मिल रही है, और अंदर वाले की मिल रही है, यहाँ से मिल रही है, यहाँ से भी मिल रही है। तो दोस्तों इसमें कुल त्रिभुजों की संख्या कितनी होगी वो हम आपको बता रहे हैं। तो जब भी किसी त्रिभुज के अंदर त्रिभुज हो तो अंदर की संख्या कितनी होगी, चार होगी, और एक ये हो गई और एक ही अंदर त्रिभुज हो गई तो चार प्लस चार हो जाएगी, और एक बाहर का हो जाएगा, यानी इसमें कुल त्रिभुजों की संख्या कितनी हो जाएगी, नौ हो जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं ये चारों टाइप ही आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो अगर दोस्तों समझ में आ गया तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों अगले इस वीडियो में हम बताएंगे कि इनसे रिलेटेड क्वेश्चन किस प्रकार के आते हैं एग्जाम में, वो भी आप जानना चाहते हैं और उनको भी कैसे सरल करें वो भी आप जानना चाहते हैं तो वो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए।